दोस्तों, मैं हूं Aman Kaushik और ये है UFC 262 Charles Oliveira versus Michael Chandler breakdown. दोस्तों, ये बहुत ही स्पेशल फाइट है। नॉर्मली एक फाइट जो होती है बेल्ट के लिए वो होती है जहाँ पे एक चैंपियन है, एक है चैलेंजर, बट इस फाइट में दोनों ही फाइटर हैं, वो हैं चैलेंजर, क्योंकि ये फाइट हो रही है for the vacant light weight belt, वही बेल्ट जो अब तक थी khabib के पास। और क्योंकि यहाँ पे दोनों ही फाइटर्स हैं, उनके पास बेल्ट नहीं है, दोनों ही फाइटर्स हैं, इसको इसके लिए चैलेंज कर रहे हैं, इसलिए बहुत टफ है ये पता करना कि कौन यहाँ पे बेहतर फाइटर है। और शायद इसीलिए अब तक जो भी लोग हैं वो कह रहे हैं कि 50-50 फाइट है ये। ओलिवेरा ऑब्वियसली उनके पास एक बहुत अच्छी विन स्ट्रीक है, उनके पास बहुत अच्छा सबमिशंस हैं, और चैंडलर जो उनके पास नॉकआउट पावर है। तो दोस्तों, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फाइट है और इस फाइट के लिए जो हम लोग वेट कर रहे थे पिछले टाइम से, जिस दिन हुई थी ये बात अनाउंस कि Khabib is leaving UFC, same day fight announce हुई थी। और अब अब से कुछ दिनों बाद हम देखेंगे कि कौन होगा नया लाइट वेट चैम्प। तो दोस्तों, शुरुआत करते हैं इस ब्रेकडाउन की। तो दोस्तों, पहले बात करते हैं क्या है उनके स्टैट्स। ऑब्वियसली यहाँ पे चार्ल्स ओलिवेरा है, वो है number 3 rank, number 4 rank पे हैं चैंडलर। जब से उन्होंने हराया है डैन हुकर को, तब से उनको नंबर 4 रैंक मिल गया है। हाइट ऑब्वियसली 2 इंच की ज़्यादा रीच है you know Charles Oliveira के पास, सेम विद your height, दो इंच दो इंच वो थोड़ी ज़्यादा उनकी हाइट है। बट जिस तरीके से डिस्टेंस कवर करते हैं चैंडलर, जिस तरीके से वो आगे बढ़ते हैं, आई थिंक ये जो 2 इंच की रीच के है ये एडवांटेज, ये ज़्यादा मैटर नहीं करेगा। अगर बात करें क्या खूबियां हैं और क्या कमियां हैं इन फाइटर्स में, तो माइकल चैंडलर अगर हम देखें उनको एक बहुत you know एक भारी एंगल से, तो he is very fast, he is explosive, उनके पास है रेसलिंग, लेकिन जो मेन पावर उनकी है मेरे हिसाब से वो है उनकी नॉकआउट पावर। जब उनका डेब्यू हुआ UFC के अंदर, उन्होंने अपने लेफ्ट हैंड से नॉकआउट किया डैन हुकर को। हालांकि it was knock down, but वो दिखाते हैं कि उनके लेफ्ट हैंड में भी इतनी पावर है जितनी पावर उनके राइट हैंड में है। उनके जो पुराने जो उनके जो केओज हैं बेलाटोर में, I mean I think equally उनके जो दोनों हाथ हैं, he can knock out with both hands. So his fast and his explosive, जिस तरीके से वो डिस्टेंस कवर करते हैं, वो आगे बढ़ते हैं और वो पंच करते हैं, आई थिंक वो बहुत ही फास्ट है। हमने देखा ये बार बार। और UFC फैन उन्हें जानते हैं सिर्फ एक फाइट से, जो कि अभी हुई थी रिसेंटली विद डैन, लेकिन ये जो उनकी पावर है कि किस तरह से वो आगे बढ़ते हैं, डिस्टेंस कवर करते हैं और you know क्यों पंच फेंकते हैं, ये उनकी सबसे बड़ी पावर है।
जो एक और बड़ी उनके पास प्लस है इस फाइट में अगेंस्ट ओलिवेरा, वो है उनका फाइव राउंड का कार्डियो। चार्ल्स ओलिवेरा ने अब तक कोई फाइट नहीं खेली है फाइव राउंड तक, बिकॉज ये उनकी पहली फाइट है बेल्ट के लिए। और यहाँ पे चार्ल्स, यहाँ पे चैंडलर के पास एक्सपीरियंस है खेलने का इस लेवल पे, उन्होंने खेली है पहले बहुत सारी फाइट्स फॉर फाइव राउंड्स, और बिकॉज उनके पास एक्सपीरियंस है, आई थिंक ये उनके पास एक बहुत बड़ा होगा एडवांटेज अगर फाइट्स लंबी जाती है। बिकॉज कौन जानता है कि you know round four round five अगर ये फाइट जाए तो किस तरह से you know महसूस करेंगे ओलिवेरा। और यहाँ पे उनके पास जो एक्सपीरियंस है खेलना फाइव राउंड तक, ये बहुत काम आएगा। और ना ही सिर्फ ये एक्सपीरियंस, चैंडलर रह चुके हैं चैंपियन अपनी पुरानी कंपनी में, he was champion in Bellator also. तो वो, वो जो एक्सपीरियंस है खेलना on the, the highest level, to खेलना under pressure, under you know crowd, light, सब कुछ, वो सब कुछ ये पहले कर चुके हैं। तो उनके लिए ये एक, एक बहुत नया एक्सपीरियंस नहीं होगा। हालांकि UFC एक बड़ी कंपनी है तो यहाँ पे जो फैंस हैं, जो मीडिया का जो प्रेशर है वो एक, एक अलग ही होगा, बट आई थिंक चैंडलर ने उनको बहुत ढंग से हैंडल किया है। और अगर आप देखें जिस तरीके से जो इंटरव्यूज़ आ रहे हैं इन दोनों, इन दोनों के, आई थिंक चैंडलर के पास, चैंडलर बहुत सारे इंटरव्यूज़ कर रहे हैं। I am not sure because इसलिए क्योंकि he knows how to speak in English, वो इंग्लिश बोलते हैं और ओलिवेरा के पास वो नहीं है। ओलिवेरा को चाहिए हमेशा एक दोस्त, एक यू नो ट्रांसलेटर जो कि उन्हें हेल्प करे बोलने में इंग्लिश में। तो आई थिंक इसीलिए जो सारा जो लोड है मीडिया का, जो मीडिया का जो इंटरव्यूज़ हैं, जो प्रेस है, उसमें सब लोग फोकस कर रहे हैं माइकल, माइकल चैंडलर पे। और जो एक जो, अ, है माइनस है मेरे हिसाब से, वो है उनकी ग्रैपलिंग। हालांकि उनके पास भी कुछ विन्स हैं बाय सबमिशन, वो जीत चुके हैं कुछ fights by submission, but compare to Oliveira I think ये उनके पास एक, एक नेगेटिव, एक कमी होगी, because Oliveira is such a good grappler. तो बात करते हैं चार्ल्स के बारे में। दोस्तों obviously Charles Oliveira is a submission artist, he is a submission specialist. जिस तरीके से वो फाइट करते हैं, आई थिंक हर चीज़ ये होता है एक सेटअप कि किस तरीके से उनका अपोनेंट उनके पास आ जाए और वो अपने, अपने चोक्स, अपने सबमिशन को यूज़ कर सकें। उनकी अगर आप सब एक वीडियो देखें, you know Charles Oliveira finishes, तो आप देखेंगे कि उनकी हर फाइट वो जो भी करते हैं फाइट के अंदर, वो सिर्फ इसीलिए ताकि किसी, किसी तरीके से जो अपोनेंट है उनके पास आ जाए और वो यूज़ कर सकें अपने चोक्स को। और यहाँ पे शायद ये एक बहुत बड़ा एक गेम है कि हालांकि Michael Chandler is a wrestler, but I don't think कि वो करेंगे कोशिश कि ये फाइट है ये ग्राउंड पे जाएं, क्योंकि क्योंकि wrestler are good for take down, for defence, but fight जब ग्राउंड पे जाएगी तो जो एक्सपीरियंस है और जो स्किल है ओलिवेरा की, दैट ब्राज़ीलियन jiu-jitsu, वो उनका बहुत ही हाईएस्ट लेवल का है। तो आई थिंक ये रिस्क होगा कि ये फाइट ग्राउंड पे जाएं फॉर माइकल चैंडलर। तो आई थिंक वो हमेशा करेंगे कोशिश कि ये फाइट है ये हमेशा ग्राउंड पे रहें।
एट फाइट की विन स्ट्रीक, UFC में एक विन स्ट्रीक करना एट फाइट की, खासकर लाइट वेट डिवीजन में, इट्स दोस्तों वेरी वेरी बिग थिंग, खासकर फॉर चार्ल्स ओलिवेरा, क्योंकि इनिशियली जब वो खेल रहे थे in his previous division, one forty five division, उसमें वो कुछ फाइट जीते, कुछ फाइट हारे, वेट इशू हो रहे थे, बट यहाँ पे लगातार आठ फाइट जीतना, he will be very confident, he will be like very confident कि hey I know what I am doing, पिछले कई, कई साल से मैं ये चीज़ कर रहा हूँ and I am winning, so I know how to deal with you know this fight. Only minus is this five round का कार्डियो। लाइक आई सेड कि <clears throat> अब तक कोई फाइट नहीं खेली है चार्ल्स ओलिवेरा ने पाँच राउंड वाली, तो उनके पास वो एक्सपीरियंस नहीं है। बट ये एक छोटा सा इशू है, बट आई डोंट थिंक ये फाइट है शायद जाएगी राउंड चार के अंदर या पाँच के अंदर। आई थिंक ये फाइट है शायद राउंड टू राउंड थ्री तक शायद ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों अगर देखें इसको ओवरऑल, <clears throat> तो ये जो फाइट है, अगर ये फाइट रहती है फीट के ऊपर तो डेफिनेटली ज़्यादा होगी advantage with Charles, with Chandler, because Chandler बहुत एक्सप्लोसिव हैं, ही इज़ फास्ट, और किसी न किसी टाइम पे उन्हें कैच कर लेंगे अपने नॉकआउट पंच से। अगर ये फाइट जाती है ग्राउंड पे, आई एम श्योर कि you know Oliveira will do very well. So अब ये सवाल ये है कि क्या चार्ल्स ओलिवेरा खुद ट्राई करेंगे कि ये फाइट है ये ग्राउंड पे जाएं? आई थिंक नॉर्मली मैंने ऐसा देखा नहीं है अब तक। चार्ल्स ओलिवेरा खेलते हैं स्टैंड अप, और अगर फाइट ग्राउंड पे जाती है, कोई, कोई, कोई के पास आया भी है तो वो उसको लपक लेते हैं, और यही यहाँ पे पूरा गेम है। अगर पास आते हैं चैंडलर ओलिवेरा के तो उनको वो कहीं से कहीं से अपने वो हेल्थ, जो उनके हैंड्स हैं जो बहुत लंबे हैं, लैंकी हैं, वो टॉल हैं, वो करेंगे कोशिश कि वो कहीं फंस जाएं, और अगर कहीं फंस गए तो आई डोंट थिंक कि उनसे निकलना बाहर बहुत मुश्किल होगा। तो आई थिंक चैंडलर करेंगे कि थोड़ा दूर रहूँ, दूर से पंच फेंकूँ, पंच फेंकूँ और दूर जाऊँ, ज़्यादा पास नहीं रहूँ ज़्यादा टाइम तक, और कोई एक पंच लैंड करे <clears throat> और जिससे you know you know balance खो दें ओलिवेरा और वो फाइट फिनिश कर दें। आई थिंक ओलिवेरा चाहेंगे कि फाइट है वो ग्राउंड पे जाएं, उनके पास आएँ चैंडलर, कहीं भी उनको फंस जाएं, उनको लपक लें, गिरें, और ये फाइट है वो ग्राउंड पे कनेक्ट करे finish. Because I don't think कि ओलिवेरा के पास नॉकआउट पावर है, और आई डोंट थिंक कि ओलिवेरा करें कोशिश कि वो पूरी फाइट खेलें फीट के ऊपर। बट दोस्तों आई स्टिल फील फील कि ये अभी भी फिफ्टी फिफ्टी फाइट है। हालांकि बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि because Chandler is very explosive and he has a you know very good experience of wrestling, तो ये फाइट ही ग्राउंड पे नहीं जाएगी और ये फाइट है ये फीट पे ही रहेगी। बट अगर ये फाइट ग्राउंड पे जाती है तो दोस्तों Oliveira will do very well and I think Oliveira will win. पर दोस्तों मेरे हिसाब से अभी भी ये एक फिफ्टी फिफ्टी फाइट है, बिकॉज हर तरीके से बहुत यू नो अगर जो भी फाइट जैसी भी स्टार्ट होती है पास आना ही पड़ेगा माइकल चैंडलर को। अगर मिस हो गया उनका पंच, ज़्यादा पास आ गए, उनको पकड़ लिया, यू नो फाइट ग्राउंड पे गई, it'll be very tough for Chandler. At the same time अगर कहीं पे कैच कर लिया चैंडलर ने, यू नो किसी एक बहुत मतलब एक वियर्ड एंगल्स को कोई पंच आया, नहीं देख पाए, स्लो होंगे वो राउंड टू राउंड थ्री में, देन इट्स ऑल चैंडलर। तो दोस्तों व्हाट डू यू थिंक, कौन जीतेगा ये फाइट? बिकॉज अब तक मैं सोच रहा हूँ कि ये फिफ्टी फिफ्टी फाइट है and I am not sure अब तक ये फाइट कौन जीत सकता है, कौन जीतेगा। तो दोस्तों ये था Charles Oliveira versus Michael Chandler breakdown. I am very very excited for this fight, खासकर तब क्योंकि अब ये फाइट जो भी जो भी ये फाइट में से आ, आ, आगे आएगा द न्यू विनर, वो फाइट करेगा winner of Dustin Poirier versus Conor McGregor three, जो कि अपने आप में एक बहुत ही एक्साइटिंग बात है। तो दोस्तों ये था Oliveira versus Chandler breakdown. Let's see क्या होता है इस फाइट में। हम मिलेंगे इस फाइट के बिल्कुल तुरंत बाद फॉर द इंस्टेंट रिएक्शन और करेंगे बात कि क्या हुआ इस फाइट में, कैसे जीता चैंपियन। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।